हाय गाइस, इस Tutorials में हम लोग बात करेंगे ग्रुपिंग सेलेक्टर्स की। Grouping selectors, to group selectors separate each selector with a comma. नहीं समझ में आया क्या लिखा हुआ है, तो चलिए थोड़ा डिटेल में जानते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। जैसे कि मैंने एक ये डिफाइन किया एच वन में ये रूल कि एच वन में एच वन टैग जहाँ भी है वहाँ कलर रेड होना चाहिए, फॉन्ट साइज होना चाहिए थर्टी पिक्सल। एक और है पी, उस पर मैंने डिफाइन किया है कलर रेड होना चाहिए, फॉन्ट साइज होना चाहिए थर्टी। एक एच टू है जिस पर मैंने रूल डिफाइन किया हुआ है कलर रेड होना चाहिए, फॉन्ट साइज होना चाहिए थर्टी। एक और है एच थ्री जिस पे मैंने डिफाइन किया है रूल कलर रेड होना चाहिए, फॉन्ट साइज होना चाहिए थर्टी। आप देखेंगे कि सभी में जो रूल है सेम है, कलर रेड, फॉन्ट साइज थर्टी, बस टैग अलग अलग है, एलिमेंट्स जो हैं सिलेक्टर जिसको आप कह सकते हैं वह अलग अलग है। किसी में एच वन है, कहीं पी है, कहीं एच टू है, कहीं एच थ्री है। इस केस में, किस केस में, जब आपका प्रॉपर्टी सेम रहता है, जब आपका रूल सेम है अलग अलग टैग्स के लिए, इन दिस केस आप ग्रुपिंग सिलेक्टर का यूज कीजिए और सिर्फ आपको इस तरह से लिखना है। इतने सारे लाइंस लिखने के बजाय, सेम कोड को रिपीट करने के बजाय आप क्या कीजिए कि सभी टैग को कॉमा के थ्रू सेपरेट करके लिखिए, जैसे कि H one comma P comma H two comma H three, और इन सभी में मुझे सिर्फ यही चाहिए, यानी कि इन सभी में कॉमन रूल चाहिए, यानी कि H one tag, P tag, H two tag, H three tag में मुझे ये रूल चाहिए। ठीक है, तो इस केस में आपको इतने सारे लाइंस लिखने की आवश्यकता नहीं है, आप ग्रुपिंग सिलेक्टर का यूज़ करके इन सभी टैग्स में इस रूल को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, याद रहे कि ये तभी आपका काम करेगा जब आप इन सभी टैग्स में सेम रूल को चाहते हैं। ठीक है, ओके, सो चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। सो एग्जाम्पल में मैंने वही लिखा हुआ है, वो तो नहीं लिखा हुआ है, बट मैंने यहाँ यहाँ थोड़ा सा चेंज किया, twenty four pixel, twenty four pixel. सबसे पहले मैं, मैं आपको बता देता हूँ कि हम लोग जब ग्रुपिंग सेलेक्टर का यूज़ नहीं करते तो हम लोग कैसे लिखते हैं। ठीक है, ये पूरा कोड है मेरा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैंने पी में लगाया हुआ है कि कलर रेड होना चाहिए, फॉन्ट साइज होना चाहिए ट्वेंटी फोर। एच वन में मैंने लगाया हुआ है कलर रेड होना चाहिए, फॉन्ट साइज होना चाहिए ट्वेंटी फोर, और एच वन यहाँ इसमें अप्लाई आपको दिखेगा और ये दोनों पी में आपको अप्लाई दिखेगा। इसको रन करते हैं, मैंने इसको सेव कर लिया, मैं इसको रन रन कर रहा हूँ तो यहाँ आपको ये सारे इफेक्ट दिखाई देते हैं।
मैंने कहा कि आप ये अलग अलग, ये देखिए ये रूल और ये रूल दोनों ही रूल सेम है, तो इनको अलग अलग लिखने के बजाय आप यहाँ कॉमा दीजिए और यहाँ एच वन लिख दीजिए। ये आपको लिखने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ये कॉमा डॉट नहीं, ठीक है, कॉमा। सो कॉमा देकर आपको लिख देना है। ये आपका ग्रुपिंग सेलेक्टर हो गया। इसको आप सेव कीजिए और इसको रन कीजिए। इसको रन करेंगे तो आपको सभी में अप्लाई दिखेगा। एच वन में भी वह रूल अप्लाई किया, किया हुआ मिलेगा और पी में भी आपको वह रूल अप्लाई किया हुआ मिलेगा। ये तो बात हुई इंटरनल स्टाइल शीट की, लेकिन एक्सटर्नल में इसको कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। यहाँ मैंने उसी कोड को कॉपी करके पेस्ट किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि विदाउट ग्रुपिंग सेलेक्टर आप इसको इस तरीके से दो लाइन में लिखेंगे। यहाँ से मैंने इसको लिंक कर दिया है। इसको जब आप रन करेंगे तो आपको ये रूल अच्छे तरीके से दिखाई देगा। ओके, CSS एक्सटर्नल में जहाँ हम लोगों ने लिखा हुआ, यहाँ इस लाइन को देखिए रूल दोनों में सेम है, तो फिर एक लाइन एक्स्ट्रा लिखने की आपको आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आप सिर्फ क्या कीजिए कि पी कॉमा यहाँ एच वन लिख दीजिए, इसको सेव करते हैं और इसको रन करते हैं, आपको सेम चीज़ यहाँ देखने को मिलेगा। ठीक है, सो एक्स्ट्रा एक लाइन कोड आपका वेस्ट नहीं होता है। ठीक है, सो इस तरीके से ग्रुपिंग सेलेक्टर एक बहुत ही अच्छा हमारे पास टॉपिक है, पॉइंट है, जिससे कि आप कोड को कम कर सकते हैं। आपको ज़्यादा कोड लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ती अगर सेम रूल को अप्लाई करना हो डिफरेंट डिफरेंट टैग में तो। Okay, so thanks for watching.